सावधान, आ रहा है बहुत बड़ा तूफान मिथुन राशि। मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी nav gyan jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में जानकारी देंगे कि आने वाले मई के महीने में कौन सा तूफान आने वाला है, किन किन विषयों में आपको सावधानी बरतनी होगी अगर आपकी mithun lagna या mithun rashi है, क्या क्या शुभ फल आपको मिलेंगे और क्या क्या आपको अशुभ फल मिलेंगे और उन समस्याओं से बचने के लिए आपको क्या उपाय करने चाहिए। आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं, यह जो मैं मई का राशिफल बता रहा हूं मिथुन राशि वालों के लिए, ये आप भैया अपने लग्न कुंडली और चंद्र राशि दोनों के अनुसार देख सकते हो। अगर आपको नहीं पता है कि आपकी लग्न क्या है या आपकी चंद्र राशि क्या है, तो ऐसे में आप अपने प्रचलित नाम के अनुसार भी इस फलादेश को समझ सकते हो। कंफ्यूज मत हो जाना। मान लिया आपकी mithun lagna है, राशि कोई और है, तो दोनों का वीडियो देख लीजिएगा। दोनों में फल यदि बढ़िया आपको बताया जाता है तो रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। एक में अच्छा एक में खराब बताया गया है तो रिजल्ट आपको 50-50 मिलने वाला। उपाय करेंगे तो आपका बचाव होगा और सुख समृद्धि में वृद्धि भी होगी, किंतु यदि आप उपाय नहीं करना चाहते हैं तो फिर आपकी मर्जी। आपके कुंडली में मई के महीने में गुरुदेव बृहस्पति एकादश भाव में जो कि गोचर कर रहे हैं वर्तमान में, ये 1 मई को 12वें स्थान में गोचर करने लगेंगे। शुक्र और सूर्य ये दोनों ग्रह शुरुआत में एकादश भाव में रहेंगे और 14 मई को सूर्य देवता गुरुदेव बृहस्पति के साथ गोचर करना शुरू कर देंगे आपके द्वादश स्थान में। राहु युवावस्था में हो चुका है, यानी कि 20 डिग्री का हो करके गोचर कर रहा है आपके दसम भाव में मंगल के साथ, और केतु वहीं पर यथावत गोचर कर रहे हैं आपके चौथे भाव में। आपकी कुंडली में लग्नेश बुध देवता ये 10 मई को नीचता से बाहर आ जाएंगे और 11वें भाव में ये गोचर करने लगे। ये है प्लेनेटरी पोजीशन। अब जानते हैं मिथुन वालों के लिए राशिफल क्या है रहेगा इस मई के महीने का। सबसे पहले मैं जानकारी दूं कि जो व्यक्ति नौकरी कर रहे हैं उनके लिए वैसे तो स्थिति ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन शुरुआत में 9 तारीख तक आप बना करके रखेंगे तो आपके लिए अच्छा है। 9 तारीख तक थोड़ा बॉस उच्च अधिकारियों से तालमेल अच्छा बना करके रखिएगा, अन्यथा कहीं ना कहीं वैचारिक मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं और आपके कार्य क्षेत्र में हो सकता है आपके बॉस बाधा उत्पन्न करें। कोई बड़ी दिक्कत होने की संभावना नजर नहीं आ रही है, लेकिन थोड़ा सीनियर से नोक झोंक होने की, बहस होने की संभावना बनी हुई है, क्योंकि लग्नेश भी आपका नीच का है। दसम भाव में राहु और मंगल का जो ये अंगारक योग है, कहीं ना कहीं कार्य क्षेत्र में खास करके नौकरी करने वालों के लिए बाधाएं बनाए। या 10 तारीख तक का समय आप संभल करके काट ले जाओगे तो उसके बाद कोई दिक्कत नहीं रहेगी। लग्नेश एकादश भाव में इच्छा पूर्ति के भाव में बैठ जाएंगे और सभी काम आपके बनने लगेंगे। जो व्यापारी हैं तो व्यापारियों के लिए स्थिति सो-सो है, बहुत बढ़िया नहीं है, बहुत खराब नहीं, सामान्य तरीके से आपका व्यापार पूरा महीना चलता हुआ दिखाई पड़े। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए प्लस पॉइंट बना हुआ है। शिक्षा, उच्च शिक्षा दोनों में आपको लाभ मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा, क्योंकि शिक्षा का मालिक एकादश भाव में 31 मई तक का विराजमान है, इसका भरपूर मात्रा में लाभ मिलेगा। प्रेमी जोड़े हो तो प्रेम में आपको लगातार सक्सेस पूरा महीना मिलते हुए दिखाई पड़ेगा। जो लोग संतान की कामना रखते हैं, अगर उनकी मिथुन लग्न या मिथुन राशि है तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि प्रबल योग मई के महीने में संतान प्राप्ति के बने हुए हैं। अगर आप कोशिश करोगे तो संतान की प्राप्ति इस मई के महीने में आपको हो जाएगी। ये एक शुभ समाचार है। इसके अलावा अगर देखें वैवाहिक जीवन की, तो भैया वैवाहिक जीवन आपका सामान्य तरीके से चलता रहेगा, ना अच्छा बहुत है गोचर ना खराब है, सो सो है। जो लोग शेयर सट्टे में निवेश करते हैं लंबे समय के लिए या शॉर्ट टर्म के लिए, तो उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, अगर लंबे समय के लिए आप कहीं भी निवेश करते हो, चाहे शेयर मार्केट में या कहीं जमीन जायदाद भूमि भवन में, तो थोड़ा संभल करके इस अवधि में निवेश करिएगा, पैसा कहीं पर फंसा मत बैठिए, क्योंकि आपका निवेश इस समय आपके लिए घातक साबित हो सकता है। ट्रेडिंग करने वालों के लिए समय ठीक ठाक है, उनके लिए कोई दिक्कत नहीं। बात करें अगर भाग्य की, तो भाग्येश आपकी कुंडली में भाग्य भाव में ही बैठा हुआ है। ये एक बहुत बड़ा राहत वाली बात है कि भाग्य पूरा महीना आपका जबरदस्त तरीके से साथ देता रहेगा। इस विषय में आप लकी रहने वाले, इसका आप लाभ उठा सकते हो। अगर आप देश विदेश की यात्रा करना चाहते हो तो यात्राएं करिए, उसमें गोचर आपके लिए अनुकूल बना हुआ है, यात्राओं से आपको लाभ मिलता रहेगा। अगर वीजा वगैरह नहीं लग रहा था आपका, तो आने वाले समय में यानी कि 10 तारीख के बाद से आप यदि प्रयास करोगे तो आपको सफलता हासिल हो जाएगी। इसके अलावा जो भी मिथुन लग्न और mithun rashi के व्यक्ति किसी भी प्रकार का कोई नया काम कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो उनको इस अवधि में थोड़ा संयम से काम लेना चाहिए। कोशिश करें कि मई के महीने में कोई नया काम कारोबार आप शुरू ना करें, क्योंकि नया काम का कारोबार अगर आप शुरू कर दोगे तो दिक्कत में निश्चित तौर पे आ जाओ। अब बात करें कि आपको सावधानी क्या क्या रखनी चाहिए, तो सबसे पहली चीज, गुरुदेव बृहस्पति आपके 12वें भाव में पहुंच चुके हैं और 12वें भाव में ये शत्रु राशि में बैठे हैं। देश विदेश जाने के लिए तो बढ़िया है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि गुरु देवता की सीधे दृष्टि, सप्तम दृष्टि आपके पड़ रही है छठे भाव पे। छठे भाव पे जब दृष्टि बढ़ेगी तो छठा भाव आपका बढ़ने वाला है। तो मिथुन वालों को विशेष सतर्कता ये बरतनी चाहिए कि अनावश्यक किसी से शत्रुता ना पालें, व्यवहार सबसे बना करके चलें और विशेष सावधानी आपको ये रखनी है कि कोशिश करें कि किसी को ना पैसा दें, कर्जा ना दें और ना कर्ज लें, क्योंकि अगर आपने इस अवधि में कर्ज ले लिया तो मान के चलिए चुकाने में आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। और अगली सावधानी आपको ये रखनी है कि गाड़ी वाहन अगर सेल्फ ड्राइव करते हो तो बहुत संभल करके आपको ड्राइव करना चाहिए, अन्यथा कहीं ना कहीं दिक्कत का सामना आपको करना पड़ सकता है। इस समय थोड़ा हो सकता है 10 तारीख तक, 10 मई तक आप बेचैनी, चिड़चिड़ाहट महसूस करो तो इस पे आप नियंत्रण रखिएगा, वाणी संभल करके प्रयोग करिएगा तो आपके लिए ठीक। स्वास्थ्य और आर्थिक स्थिति की यदि बात करें तो स्वास्थ्य आपका शुरुआत का जो एक हफ्ता है थोड़ा सामान्य रहने वाला है, थोड़ा नरम रहने वाला है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और स्वास्थ्य में कोई गड़बड़ी ना हो इसके लिए ओम गंगणपतये नमः या ओम ब्राम ब्रीम ब्रौम सह बुद्धाय नमः, इस मंत्र का कम से कम एक माला जप कर लीजिएगा। इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा और साथ ही साथ बेचैनी, चिड़चिड़ाहट कुछ भी नहीं हो।
अगर बात करें पैसे रुपए की कि आमदनी आपके पास कैसी होगी, तो आपके कुंडली में पंचमेश शुक्र शुरुआत से ही बैठे हैं एकादश भाव में, और वहीं पर बुध भी साथ में बैठ जाएंगे, तो पैसा लगातार आपके पास आता रहेगा। इच्छाओं की पूर्ति लगातार पूरा महीना होते हुए दिखाई पड़ेगी। तो आमदनी के विषय में और भाग्य के विषय में आप लकी रहने वाले हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि दैवी कृपा भी बनेगी और पैसा भी जितना आप चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आपके पास आता रहे। उपाय करिएगा, कमेंट बॉक्स में अपने इष्ट देवता का नाम लिखना कतई मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक करिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।